हेलो गाइस, आज की रेसिपी है चटपटे दही वाले आलू की रेसिपी। तो वीडियो पसंद आने पे मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, साथ ही मुझे फॉलो ज़रूर करना इंस्टाग्राम पे। तो दही वाले आलू बनाने के सबसे पहले मैंने यहाँ पे ले ली है दो कटोरी फेंटी हुई दही। अब इस दही यानी कर्ड में ऐड करेंगे क्रश किया हुआ सूखा धनिया, आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर यानी रेड चिली पाउडर, एंड उतना ही हम ऐड करेंगे इसमें टर्मरिक पाउडर यानी हल्दी पाउडर। अब बस दही में हमें इन सब मसालों को अच्छे से मिक्स कर देना है। और यहाँ पे मैंने नमक नहीं डाला है, नमक मैं सब्ज़ी बनाते टाइम ही डालूंगी। और अब दही का मिक्सचर अच्छे से मिक्स हो चुका है। याद रहे कि यहाँ पे दही जितना खट्टा हो उतनी सब्ज़ी टेस्टी बनती है। अब नेक्स्ट मैंने यहाँ पे हीट कर लिया है एक पैन, उसमें मैंने डाल दिया है ऑयल और मैं डाल रही हूँ राई यानी मस्टर्ड सीड्स, वन फोर्थ स्पून हींग पाउडर और साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ चॉप्ड और बॉईल किए हुए आलू यानी पटेटो। अब इसमें आलू डालने के बाद इसे कर देंगे अच्छे से फ्राई। इसे हमें कम से कम दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से फ्राई होने देना होगा। और जैसे ही अच्छे से फ्राई होने लगे यानी इसमें हल्का सा क्रिस्पीनेस आने लगे, हम इसमें ऐड करेंगे दही वाला मिक्सचर। पर ध्यान रखना है कि दही डालते टाइम इसे अच्छे से कंटिन्यूसली स्टर करते जाना है स्पून की हेल्प से। अगर हम इसे स्पून की हेल्प से मिक्स नहीं करेंगे तो दही फट सकता है। और इसी तरह से कुक करेंगे दो से तीन मिनट के लिए। और इसके बाद जैसे इसमें बॉयल आने लगे उसमें मैं ऐड कर रही हूँ हाफ स्पून सॉल्ट यानी नमक। और सॉल्ट डालने के बाद इसे मिक्स कर देंगे हल्का सा और फिर ऊपर से मैं स्प्रेड कर दूँगी उसके ऊपर कट किया हुआ कोरिएंडर यानी धनिया। और फिर हमें इस गैस की फ्लेम को ऑफ कर देना है। इसी के साथ हमारे दही वाले चटपटे आलू बन के रेडी हैं। आप सर्व कर सकते हैं इसे गर्मा गर्म पूरी या फिर चपाती के साथ या फिर राइस के साथ में भी। So that's all for today. I hope you like my video and don't forget to share with your friends and family, and thanks for watching my video.